ABP News आपको रखे आगे।
रुपेश हत्याकांड के मामले में 30 घंटे बाद भी पुलिस खाली हाथ है। सवाल सरकार पर है और विपक्ष हमलावर है। मेरे साथ इस वक्त RJD से Bhai Virendra है बातचीत करने के लिए। 30 घंटे से ज्यादा हो चुके हैं और अब तक पुलिस ना तो इस बात का पता लगा पाई है कि हत्या करने के पीछे मकसद क्या था, ना हत्यारे का।
इस सरकार के पास कोई सुराग भी नहीं है, क्योंकि जो इनके पास पदाधिकारी हैं, इनके वोटर हैं, बिहार के वो चाहने वाले लोग नहीं हैं। और जो प्रशासन, प्रशासनिक रूप से पकड़ रखने वाले लोग हैं वो सीआईडी में पकड़ भेजे गए हैं। और यहाँ जो आरसीपी टैक्स देता है उसी की पोस्टिंग होती है। पटना जिले में ऐसे अफसर को मैं बताऊंगा, नाम तो नहीं रखूंगा, इन दागी अफसर हैं जो पाँच लाख, दो लाख, तीन लाख, पाँच लाख रुपया लेकर और अपराधियों का नाम निकाला करते हैं।
मतलब आप कह रहे हैं कि भ्रष्ट है प्रशासनिक अधिकारी भी और नाम लेकर के।
अधिकांश, अधिकांश पदाधिकारी मैं कह रहा हूँ, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, अधिकांश पदाधिकारी जो मुख्यमंत्री के चहेते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त है, इसलिए वो अपराधियों को पैसा लेकर और, और केस से नाम निकाल दिया करते हैं। तो कैसे पकड़ेगा अपराधी को? ये अपराधियों से साठगांठ इनकी है। और जब तक इन सब सारे पदाधिकारियों को नहीं बदलेंगे और फिर बदल नहीं करेंगे और जाति के नाम पर पोस्टिंग करना जब तक नहीं बंद करेंगे तब तक ये सब होता रहेगा। और आप हम कोई भी सुरक्षित नहीं है, हर व्यक्ति अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहा है।
सबसे बड़ी बात यह है कि बिहार की राजधानी है पटना और किसी भी राज्य की राजधानी एक चेहरा होता है। अगर राजधानी में इस तरीके की घटनाएं घट रही हैं तो एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि बिहार में कितनी ऐसी घटनाएं हैं जो सामने नहीं आ रही है।
नहीं, देखिए, देखिए मुख्यमंत्री के एक अन्य मार्ग से कितनी दूरी पर है वो? रुपेश की जो हत्या हुई है वो कितनी दूर पर, नाक के नीचे है और वहां हत्या हो जा रही है। और मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हम अपने से देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं? आपके दागी पदाधिकारी को आप यहाँ बैठाए हैं और सर, सब शराब के नाम पर शराब का खेप का खेप आ रहा है दूसरे प्रदेशों से। आखिर वो बॉर्डर पर कैसे घुस रहा है? आपके पदाधिकारी अगर नहीं मिली भगत है तो फिर खेप का खेप जो है बॉर्डर से कैसे घुस रहा है? इसलिए माननीय मुख्यमंत्री के एनडीए के कुछ रसूखदार नेता हैं जो इन पदाधिकारियों को बसाने के लिए, अब कौन नहीं निकलता ये मैं नहीं जानता हूं, लेकिन इनके पदाधिकारी घर बैठे बैठे सारा कुछ करने का काम करते हैं। क्योंकि असूली आती है, एक थाने के असूली कम से कम पच्चीस से तीस लाख रुपया महीना है।
ये, ये एक बड़ा आरोप है जो आप लगा रहे हैं कि एक थाने की असू, मतलब जो वसूली होती है वो 25-30 लाख होती।
एक हमको लगता है कि ये कम हम कह रहे हैं, कहीं कहीं पचास लाख भी है, कहीं एक करोड़ भी है। और वो थानेदार को पीठ जो है थपथपाया जाता है कि बहुत अच्छा काम कर रहा है। इसलिए मैं जान रहा हूं, चूंकि हम लोग भी राजनीति कर रहे हैं और एक जमाने से कर रहे हैं। मुख्यमंत्री जितने दिन से राजनीति कर रहे हैं, दो चार साल हो सकता है मैं जूनियर हूं उनसे, पाँच साल जूनियर हूं, सात साल जूनियर हो सकता हूं, लेकिन राजनीति में भी हमारी ये है और मैं जानता हूं कहाँ क्या हो रहा है और क्या कर रहे हैं लोग, और रसूखदार नेता उनको बचाने में लगे हुए हैं।
देखिए, आप विपक्ष के नेता हैं, क्या आप आप ये चाहेंगे कि अगर मामला बिहार पुलिस से नहीं संभल रहा है तो सीबीआई जांच हो, सीबीआई जांच की कार्रवाई?
पहले तो इनको कार्रवाई करना चाहिए, जांचना चाहिए और तब इसकी जांच सीबीआई होनी चाहिए। लेकिन हम समझते हैं कि सीबीआई के जितना भी जांच हुआ है अभी तक सामने नहीं आया है और कई ऐसे मामले हैं जो सीबीआई के यहाँ पड़ा हुआ है, कार्रवाई नहीं हुई है। और ये घालमेल करके, चूंकि एनडीए की सरकार है, डबल इंजन की सरकार है, जिसका चाहता है लोग उसकी जांच होती है, जिसका नहीं चाहता हो ठंडे अवस्था में पड़ा रहता है।
तो देखिए, जाहिर सी बात है, RJD के नेता है Bhai Virendra और इनका एक बड़ा आरोप है कि बिहार सरकार में ज़्यादातर जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वो भ्रष्ट है। क्राइम लिस्ट से किसके नाम बाहर करने हैं और किसको बरकरार रखना है ये अधिकारी ही तय करते हैं और सब कुछ नीतीश कुमार के संरक्षण में होता है। इसके अलावा सीबीआई जांच भी आ, सवालों के घेरे में है, क्योंकि Bhai Virendra का कहना है कि सरकार जिसका चाहती है उसकी सीबीआई जांच होती है और पूर्ण रूप से होती है, जिसकी नहीं चाहती है वो ठंडे बस्ते में चला जाता है। कई आरोप, बहरहाल अभी भी सवाल बरकरार है कि बिहार में कब तक अपराधियों के हौसले बुलंद होते रहेंगे। अपने सहयोगी विशाल राय के साथ निधिश्री, ABP News, Patna.
ABP News आपको रखे आगे।